Hello everyone, good evening, welcome to your own channel English Lovers. मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और मैं आप सबका बड़े प्यार से मेरे इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज जो spoken english course, बिल्कुल Basic English जो हम कर रहे हैं, उसका आज कौन सी क्लास है? आज है उसकी क्लास नंबर 15। और अगर आपने पहले की क्लासेस नहीं देखी हैं तो जल्दी से देखिएगा इस वीडियो के बाद। तो आज जो हम करने जा रहे हैं, अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो भी कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि ये जितने भी हम टॉपिक्स कर रहे हैं ये सभी टॉपिक्स बिल्कुल Basic से करवाए जा रहे हैं, ताकि अगर इससे पहले आपने कोई और वीडियो नहीं देखी तो भी ये वीडियो जो है आपको बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएगी। तो good evening, good evening, welcome, welcome everyone. Hello sir, how are you? I am good, thank you, thank you. जल्दी से जुड़ जाइए भैया, बाकियों को भी जोड़िए। और वो कैसे होगा? जब आप लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, है ना। तो अपने, अ, टीचर के लिए इतना तो आप कर ही सकते हैं। हम गुरु दक्षिणा कह के मांगते हैं आज के दिन, पहले, अ, दी जाती थी बिना बोले, आज बोलना पड़ता है कि जैसे ही आप आएं एक बार लाइक जरूर कर दें, जिससे आपकी प्रेजेंस भी लग जाती है, पता भी चल जाता है कि जो आप टॉपिक आज करवाने जा रहे हैं वो आप में से कितने लोग हैं जो सीखना चाहते हैं। और जब पसंद आएगा तो डेफिनेटली आप कमेंट करके भी बताएंगे, है ना। तो चलिए जल्दी से लाइक करें और हम शुरू करते हैं। How are you, राम राम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, केम छो, वड़कम। तो जो भी मेरा अभिवादन इस दिल से आपके दिल तक पहुंच जाए उस रूप में उसे स्वीकार कीजिएगा और मुझे भी अपने टीचर के रूप में स्वीकार कीजिए। Good evening, good evening, thank you, thank you everyone. कहाँ कहाँ से हैं आप एक बार जल्दी से बता दीजिए, ताकि मुझे थोड़ा सा कनेक्शन फील हो कि कहाँ कहाँ मैं, मेरे जो दिल के तार हैं वो जुड़े हुए हैं आप सबसे। तो एक बार जल्दी से बताइए कहाँ कहाँ से आप लोग आज जुड़े हुए हैं। राजस्थान से, ओके, आ, कोलकाता, वेस्ट बंगाल, दिल्ली, नेपाल, बिहार, गुजरात, अ, यूके, देहरादून, ओके ये दूसरे वाला यूके था, मथुरा, अरे वाह, उड़ीसा, बिहार, कलकत्ता, नेपाल, झारखंड, अ, हरियाणा। भैया जो भी हरियाणा देखे हैं तम सब, अ, मेरे छोटे भाई बाणा ने मेरी राम राम, और बड्डे हैं उन चरण स्पर्श, ठीक है, ताऊ ताई जो भी है मेरे, ठीक है। अरे भाई अंग्रेजी सीख लो बालक्यों, किम्मन इधर ला, लाड लो, ठीक है, फजूल की बात में जितनी जल्दी अंग्रेजी सीखोगे ना तारी पढ़ाई में भी काम आओगी और जिंदगी में तो यार घनी कामल काम आओ है, मेरा ही है उसे डाल तारा भी आओगी। चलो तो आ, हो गई है। छत्तीसगढ़, झारखंड, कनाडा, अरे वाह, निशु शर्मा कनाडा से भी जुड़े हैं, दिल्ली से, मुंबई से। तो बस मेरे ख्याल से इंडिया पूरा कवर हो चुका है एक तरह से, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, तो हर तरफ से हमने कवर कर लिया है, है ना। तो वहाँ पाकिस्तान से भी कई लोग जुड़े हुए हैं, नेपाल से भी जुड़े हुए हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है आप सबको। पाकिस्तान से देखिए कितने लोग आ गए हैं, अरे वाह, बड़ा प्यार मिलता है मुझे बॉर्डर के उस पार से भी, है ना। तो अच्छा लगता है कई बार कि ये जो शिक्षा है ये दिलों को जोड़ती है, तोड़ती नहीं है, है ना। तो कोशिश करते हैं हम सब शिक्षित हों और जिंदगी में आगे बढ़ें अच्छे विचारों के साथ। तो दोस्तों आज की जो ये वीडियो है उसको बनाने का मेरा मेन उद्देश्य ये था कि जब भी आप ग्रामर पढ़ते हो तो कई बार आप ग्रामर को बिल्कुल अलग-अलग टॉपिक्स में पढ़ते हो, फिर क्या होता है कि आपको थोड़ा सा डाउट होता है कि ये मेरी भाषा जो है इसका ज्ञान मुझे हो गया, लेकिन English बोलने में ये मेरे काम कैसे आएगा, है ना। तो कोई भी सेंटेंस जो आप बोलते हैं उसको आप कैसे समझेंगे कि ये क्या मैंने बोला है और क्या मुझे इस्तेमाल करना है। तो थोड़ी सी समझ इस Basic जो हमारी English है उसकी बहुत ज़रूरी है आपको, क्योंकि English जो है वो हमारी मातृभाषा नहीं है, मदर टंग नहीं है, इसीलिए हमको Basic जो है वो क्लियर होने ही चाहिए। तो देखिए आज पूरी जो English है वो आपको पता चलेगी कि आठ वर्ड्स में, सिर्फ आठ शब्दों में हम पूरी English को समा सकते हैं, है ना। इतनी बड़ी भाषा सीखने में सालों लग जाते हैं, लेकिन सिर्फ आठ वर्ड्स में आ जाती है। तो अगर आप इन आठ वर्ड्स को अच्छे से समझ लेंगे ना, सिर्फ Basic समझिए, ज्यादा डीप में गोता मत मारिए चाहे, तो आज की क्लास में बिल्कुल Basic करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की हमारी ये क्लास। और ये खिलखिलाता हुआ चेहरा देखिए, कभी मैं भी स्मार्ट हुआ करता था, है ना। ये मेरे बचपन की फोटो है। चलिए, तो आज जो हम करने वाले हैं दोस्तों, वो करने से पहले मैं बस आप लोगों से कुछ यहां पर जानना चाहता हूं कि कंप्लीट English आठ वर्ड्स में हम कैसे कैसे समझते हैं। आप लोगों ने नाम सुना होगा parts of speech का, लेकिन वो होता क्या है और काम कैसे करता है हमारी भाषा में, उसको समझना सबसे पहले जरूरी है। तो यहां एक सेंटेंस मैंने लिखा है, उसको ध्यान से देखिएगा। वाओ, तो आप हिंदी में या उर्दू में अपनी भाषा में क्या बोलते हैं? अरे वाह, बोलते हो नहीं बोलते? कुछ अच्छा एकदम सा दिखता है, आप बोलते हो ऐसा। तो जैसा आपने कहा वाओ, अमित गेव हर, अमित ने उसे दिया, क्या दिया भाई? अ, एक डायमंड रिंग, हीरे की अंगूठी दी। बट लेकिन अनफॉर्चुनेटली यानी दुर्भाग्यवश क्या हुआ, शी, उसने क्या कर दिया, लॉस्ट यानी कि खो दिया, इट यानी कि इस अंगूठी को कहा? इन द पार्टी, यानी कि कोई पार्टी थी, वहां पे घुटनों पर बैठ के किसी ने आपको प्रपोज किया, डायमंड रिंग दी, लेकिन जल्दबाजी में या एक्साइटमेंट में आपने क्या किया, वो खो दी। होता है ना ऐसा कई बार, हड़बड़ाहट में चीजें हो जाती हैं। तो इस सेंटेंस को लिखने से मेरा मतलब था कि जब आप इस पूरे वाक्य को पढ़ते हो, हिंदी में अगर आप कहते हो अरे वाह अमित ने उसे हीरे की अंगूठी दी, लेकिन दुर्भाग्यवश वह अंगूठी उसने पार्टी में खो दी, तो यही जब आपने English में लिखा तो ऐसे लिख दिया। तो अब ये जो पूरा वाक्य है ना, ये सिर्फ आठ कैटेगरीज में, आठ भागों में विभाजित हो सकता है, यानी कि डिवाइड हो सकता है। तो आपको समझना पड़ेगा कि ये कौन-कौन से भाग हमारे होते हैं। सबसे पहले ये जो आपने देखा है यहां पर अमित, ये एक नाम है। अब मेरा नाम है सत्येंद्र, आप सब जो हैं, किसी का नाम है देखिए विपिन है, दीप्ति है, ठीक है, रोहित है, आ, अरबाब है, आर के सिन्हा है, विकास, साधना, तो ये सब आपके नाम हैं, ठीक है। तो ये जितने भी आपके नाम हैं वो क्या हैं, वो noun है। तो आप ये समझिए कि यो अमित जो है वो इस सेंटेंस में क्या है, noun है दोस्तों, ठीक है। अब अगर आप बात करेंगे, ये जो आपने शी देखा है, ये जो देखा है, और अंगूठी की जगह पे ये जो आपका इट लगा है, ये भी क्या है दोस्तों, ये pronoun है। अभी मैं सिर्फ बता रहा हूं आपको, डिटेल में भी अभी हम करने वाले हैं, तो अभी ज्यादा दिमाग मत लड़ाओ, आराम से देखो। तो इस सेंटेंस में ये जो है आपका, ये क्या है, ये है आपका interjection. वाओ, ठीक है, क्लियर हो गया। अब जो वर्ब है यानी क्रिया है वो आपकी क्या है, ये देखिए ये आ गई, और यहां पर उस बहन जी ने खो दी थी तो ये भी आ गया। फिर हम बात करें adverb, adverb भी एक चीज होती है, वन बाय वन आप देखेंगे इनको। तो ये जो अनफॉर्चुनेटली है ये हमारा आ जाता है इसमें adverb में। फिर है preposition, मैंने अब भी कईयों को बोलते हुए सुना है preposition, preposition भाई पोजीशन अलग होती है, प्री अलग होती है। जब ये एक साथ बोला जाएगा तो ये preposition बोला जाएगा। गलत मत पढ़ाइए बच्चों को, हाथ जोड़ के निवेदन है आपसे, गलत सीखेंगे तो गलत ही बोलेंगे ना, बच्चों की क्या गलती है, ये हम टीचर्स की जिम्मेदारी है कि हमें पता होना चाहिए। हाँ, एक आधी गलती सबसे होती है, लेकिन ये तो बहुत Basic वर्ड है, तो इसीलिए ध्यान से बोला करो। अब ये preposition है, लेकिन एक वर्ड और भी मुझे याद आ जाता है, ये आप अगर ओल्ड English सुनने वालों से कभी पूछेंगे कि इसे क्या बोला जाता है, दादाजी, ताऊ जी, तो वो पता है आपको क्या कहेंगे, जी ये तो है मोडाल्स, यानी अपनी भावनाओं को प्रकट करने के लिए इसे हम बोलते हैं modals, can, could, shall, should, ये वाले सारे। लेकिन ये मोडाल्स कहीं भी नहीं लिखा, ये अंग्रेजों ने हमें एक शब्द दिया है, तो अपने तरीके से हम इसकी इतनी टांग तो नहीं मरोड़ सकते ना। न्यूट्रल एक्सेंट सही है, लेकिन ऐसा एक्सेंट मत बनाओ जो कि कहीं पे भी नहीं है। तो ये मोडाल्स नहीं होता, ठीक है, ये होता है मॉडल्स। क्या होता है? मॉडल्स, ठीक है। तो इसे भी ढंग से बोलिएगा। फिर है conjunction. तो ये जो हमने दो सेंटेंसेस को जोड़ा है, जैसे भाई अमित ने उसे एक हीरे की अंगूठी दी, एक वाक्य ये हो गया, मतलब समझ में आ रहा है। फिर दुर्भाग्यवश उसने पार्टी में वो खो दी, तो ये दूसरा वाक्य है। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने का काम किया है conjunction ने, तो ये जो हमारा बट है ये हो गया conjunction, ठीक है। अब ये जो डायमंड है ये हमारा क्या बन गया, ये बन गया adjective, और ये जो ए है ये भी हमारा क्या है, adjective है। अब अगर मैं बात करूं ये जो हर बच गया ये क्या है दोस्तों, ये pronoun है, ठीक है। मैं बता रहा हूं आपको कैसे कैसे हो रहा है। और ये जो अनफॉर्चुनेटली है ये adverb हो गया, शी हो गया, लॉस्ट हो गया, इट हो गया, और ये जो इन है ये है preposition, ठीक है, हो गया। और ये जो दा है ये क्या है, ये भी adjective है यानी आर्टिकल है, और जो पार्टी है वो क्या हो गया, ये हमारा noun हो गया। तो देखिए कितना लंबा सेंटेंस था, लेकिन इस पूरे सेंटेंस को अगर आपको चाहे पूरी आ, उपन्यास आपको दे दिया जाए, कोई नॉवल आपको दे दे कि भाई इसको आप कितने कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो, वर्ड्स की कैटेगरी यानी भाषा का भेद आप कितने रूप में कर पाओगे, तो आप सिर्फ उस लैंग्वेज को एट पार्ट्स में डिवाइड कर पाओगे, और ये एट पार्ट्स ये हैं सिर्फ। तो कितना भी लंबा सेंटेंस हो, या तो वो इसमें आएगा या इसमें, इन बचे हुए जितने भी आप ये आठ देख रहे हो ना हिस्से, इन्हीं में आएगा। समझ आ गया? समझ आ रहा है भाई? चलिए अब हम करते हैं कि ये वन बाय वन हम इन्हें समझने की कोशिश तो करें कि ये हैं क्या, है ना। तो देखिए ये होता क्या है दोस्तों, और ये इतनी बड़ी माया क्यों है, और हमें क्यों ये छोटी बात समझ में नहीं आती, क्यों हम बार बार ये टॉपिक्स जो हैं हमें कहीं ना कहीं से पढ़ने पड़ते हैं, समझने पड़ते हैं। तो इसे बिल्कुल प्यार से अपनी जो आम जिंदगी अभी जो आप जी रहे हो उससे रिलेट करते हुए जो ट्रिक्स होती हैं वो यही होती हैं कि आप अपनी आम जिंदगी से उनको जोड़ लो, ठीक है। तो देखिए parts of speech ये क्या होता है, ये किसी भी भाषा का, किसी भी भाषा में parts of speech होती हैं, हमारे हिंदी में भी हैं, उर्दू में भी हैं, हर भाषा में है। तो देखिए ये होते हैं भाषा के भेद।
भाषा के भेद यानी कि कितने भेद आप उनके बना सकते हो, कितने पार्ट्स आप उनके बना सकते हो। इसीलिए parts of speech यानी कि लैंग्वेज इन्हें बोला जाता है। क्लियर है? अब सबसे पहले आपको क्या समझना है, कोई भी जो भाषा होती है, अब देखो पीछे ढोलक की आवाज आ रही है ना, आज आपको भजन संध्या जो हमारे गली में, यहाँ मैं दिल्ली में हूँ अभी, तो यहाँ गली में छोटी सी गली है और उसी में छोटा सा टेंट लगा के माता का जागरण हो रहा है पूरा। तो मुझे लगता है आज सारी रात मुझे सोने नहीं देंगे, तो आपको अगर हल्की हल्की आवाज आ रही है तो आप भी आनंद लीजिए, मजा लीजिए म्यूजिक का टीचिंग के साथ साथ, ठीक है। देखिए तो ये क्या कहता है कि किसी भी भाषा में द वर्ड्स यानी कि जो शब्द यूज्ड यानी इस्तेमाल किए जाते हैं इन द सेंटेंसेस वाक्यों में, तो वाक्यों में जो शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं आर डिवाइडेड इनटू, उन्हें बांटा जाता है, उनका भेद किया जाता है। कैसे? डिफरेंट पार्ट्स यानी अलग-अलग भागों में। दीज आर कॉल्ड वर्ड्स, और इन्हें क्या कहा जाता है? शब्द कहा जाता है, ठीक है। शब्दों से ही तो बनती है ना कोई भाषा। देखिए मैंने आप लोगों को शायद ये बिल्कुल आराम से Basic में करवाया था कि हम जब बात करते हैं English की, ठीक है, English 26 लेटर्स, 26 लेटर्स, इन्हें क्या बोलते हैं? वर्णमाला बोला जाता है, ठीक है। इसी को English में हम क्या बोलते हैं? अल्फाबेट बोलते हैं। तो ये जो 26 लेटर्स हैं, तो ये जब आपस में कंबाइन होते हैं, इनसे बनते हैं वर्ड्स। क्या बनते हैं? शब्द बनते हैं। जैसे मैंने लिखा एप्पल, तो ये कितने शब्दों से बना है? 1 2 3 4 5, यानी 5 लेटर्स से मिलकर कंबाइन करके ये एक शब्द बना है। तो ऐसे लेटर्स के अलग-अलग कॉम्बिनेशन से हमारे शब्द बनते हैं और उस शब्दों को जोड़ने से क्या बनते हैं? सेंटेंसेस बनते हैं। क्या बनते हैं? सेंटेंसेस। और जब हम वाक्य बोलने लग जाएं, uh, for example, if I am talking to you and I am teaching you English grammar here, so whatever am I saying, if you are able to understand that, if you are able to interpret that, it becomes a communication tool and that's what qualifies as a language. Is it clear to you? तो ये जो मैंने बोला है, कुछ वाक्य जो मैंने बोले हैं, ये क्या है? ये कई वाक्य हैं जिनसे क्या बनती है? एक भाषा बनती है और उसी को हम लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है।
समझ आ रहा है सबको? तो यही मैंने आप लोगों को समझाने की कोशिश की है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम जो ये सेंटेंस बनते हैं ना, हम सिर्फ ये पता लगा रहे हैं कि कोई भी जो वाक्य बनता है उसके जो सेंटेंस है, हम वापस जा रहे हैं, हम वापस जा रहे हैं और उसके टुकड़े करके देख रहे हैं। क्योंकि देखो हमें क्या करना पड़ता है, हमें ट्रांसलेशन के थ्रू सीखनी है ना English, तो ट्रांसलेशन के थ्रू जब हम हिंदी से या अपनी उर्दू भाषा से अंग्रेजी बोलना शुरू करेंगे तो हमें कुछ रूल्स, कुछ नियम जो हैं वो पता होने चाहिए। तो एक नियम ये है कि हमें ज्ञान होना चाहिए कि जो हम बोलने जा रहे हैं उसके अलग-अलग हिस्से कौन-कौन से हैं और उनका किसी भी वाक्य में उनका स्थान यानी उनकी पोजीशन क्या होती है, उसे जाने बिना कभी भी आप ढंग से ट्रांसलेशन नहीं कर पाएंगे, हमेशा गलतियां रहेंगी। तो अगर आप सोचते हो कि सिर्फ English का एक टॉपिक सीखने से आप English बोलना सीख जाओगे, ट्रांसलेशन करना सीख जाओगे, दोस्तों ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, ऐसा कभी नहीं होगा। ठीक है, अंग्रेजी जो भाषा है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैथ्स है, अगर आपको मैथ्स के एग्जाम में 100 में से 100 नंबर लेके आने हैं तो क्या सिर्फ टेबल को याद करने से आप ट्वेल्थ का मैथ सॉल्व कर दोगे? कभी नहीं होगा। इसी तरीके से किसी एक टॉपिक को सीखने से पूरी English कवर नहीं होती है, तो हमें हर टॉपिक का थोड़ा-थोड़ा ज्ञान होगा तभी हम थोड़ी-थोड़ी English बोल पाएंगे। ठीक है, तो ध्यान रखना ये चीजें। अब मेरा कहने का ये मतलब था कि ये हमने सीख लिया। अब पहला हिस्सा देखते हैं होता कौन सा है, और ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप उंगलियों में इन आठों पार्ट्स को आ, जानने लग जाओगे, एक दूसरे को बताने भी लग जाओगे। ठीक है, चलिए पहला, ये आपने जो हिंदी व्याकरण जिन्होंने स्कूल में पढ़ी है उन्हें संज्ञा सुनाई दिया होगा कभी तो। तो जो संज्ञा होती है हिंदी में वही हमारी English में क्या होती है, noun. और जिनको हिंदी नहीं आती उनके लिए मैं बता देता हूं कि noun क्या होता है। अब दोस्तों एक काम करो, अभी आप जहां भी बैठे हो, जिस कमरे में भी बैठे हो, अपने आसपास जो भी चीज आपको दिखाई दे रही है, जो भी चीज आप अपनी आंखों से देख सकते हो, वो क्या है? वो noun है। देखो अपने कमरे में देखो क्या क्या है आपके पास, ठीक है। तो आप सभी चीजें जो देख पा रहे हो वो आपके लिए noun है। और मैं आपको एक सच्चाई बताऊं, आप जिंदगी में कभी भी किसी भी चीज को अगर शब्दों में बता सकते हो, उसको एक नाम दे सकते हो। मान लीजिए आपको गुस्सा आ रहा है, बहुत गुस्सा आ रहा है, आप कहते हो मुझे गुस्सा आ रहा है, ठीक है। और मैंने ऐसे इसलिए कर लिया क्योंकि आजकल मैं बॉक्सिंग एकेडमी मैंने ज्वाइन की है, ये अंदर की बात बता देता हूँ, पता नहीं बुढ़ापे में नए नए शौक पाल रखे हैं मैंने भी। तो भिवानी से हूं ना, तो बॉक्सिंग का कीड़ा अंदर बचा हुआ था, तो यहाँ पड़ोस में ही एक बॉक्सिंग एकेडमी मिल गई, तो वो मैंने ज्वाइन किया। सुबह साढ़े चार बजे उठ के घुसा हूँ वहां पे। चलो देखते हैं कल जा पाऊंगा या नहीं। तो मैं क्या करूं, अगर मैं कहता हूं मुझे गुस्सा आ रहा है, बहुत गुस्सा आ रहा है, तो अगर आपने गुस्सा आपको पता है कि एक शब्द है, आपने इस भावना को एक नाम दे दिया, तो किसी चीज को भी आप जो नाम दे रहे हो ना वो noun है आपका। एन फॉर noun और एन फॉर नाम, ये याद रखो तो आपको जिंदगी में कभी नहीं भूलेगा कि भाई ये noun किस चिड़िया का नाम है। noun हमेशा याद रहेगा, और कुछ चाहे याद रहे या ना रहे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, तो ये है नेमिंग समथिंग और समवन। भाई किसी इंसान को, किसी गधे को, किसी जानवर को, किसी का भी आप नाम दे देते हो। फॉर एग्जाम्पल नए नए आप घर पे डॉगी पपी ये लेकर आते हो ना, खरगोश कुछ भी, तोता वोता, तो उन सबके आप नाम रख देते हो, ये मेरा मिट्ठू है, ये मेरा आ, जोनी है, ये टाइगर है। तो आपने क्या कर दिया भाई, उसको नाम दे दिया, वो noun बन गया। और नाम अगर आप नहीं देते तो क्या होता, वो डॉग होता, वो भी एक noun है। तो यही तो खूबसूरती है। देखिए आप कहोगे कि सर आ, जो भूत होता है वो क्या noun है? बेटा बिल्कुल noun है। आपने नाम दे दिया ना अपने डर को भूत का, तो वो noun हो गया। आप कहोगे सर जो मेरी परछाई है क्या ये भी एक noun है? बिल्कुल नाम, noun है। क्यों? आपने उसको एक नाम दे दिया परछाई यानी कि शैडो, तो वो भी क्या बन गई, एक noun बन गई। याद रहेगा ना अब noun क्या होता है, दोबारा तो किसी को दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए, अरे कौन है कालू? मारे कालू बते रहे हैं गामा में, कालू धोलू। देखिए गांव में किसी का नाम पता है हम कैसे करते थे? अगर नाम तो उसका हमें बाद में पता चलता था, अगर उसका रंग थोड़ा सा सांवला होता था, क्योंकि यार गांव में तो ऐसे ही घूमते रहते थे बच्चे, चड्डी में धूप में पड़े रहते थे। हम भी पता नहीं कहाँ कहाँ से हमारे पेरेंट्स उठा के लाते थे घर पे, चाहे गर्मी हो सर्दी हो कुछ हो। तो जिसका रंग थोड़ा पक्का हो जाता था, काला हो जाता, उसको हम कालू बोलते थे, आज तक भी कालू बोल देते हैं हम तो, ठीक है। और जिसका थोड़ा रंग फेयर होता था उसको हम धोलू बोलते थे। तो ये दो नाम तो कोई भी दे देता था आपको, ठीक है। कौन सा है कालू तारम बताओ मने। <laughs> चलो, तो noun आपने देखा, निशा किसी लड़की का नाम, दिल्ली राजधानी का नाम, टेबल एक लकड़ी का टुकड़ा जिसके चार पैर होते हैं, आपने उसको एक नाम दे दिया, भाई ये मेज है, इसको हम टेबल बोलते हैं, वो noun हो गया। रिवर मतलब पानी बह रहा है, आपने देखा कि ये बहुत बड़ा, बहुत ज्यादा पानी बह रहा है बहुत बड़ी जगह में से, आपने उसको एक नाम दे दिया नदी, तो नदी क्या हो गया, noun हो गया। तो इसी तरीके से पंखा, स्कूल, सैडनेस, उदासी, भावनाएं जितनी भी हैं आपकी, जॉय, ठीक है, हर्ष है, सैडनेस, उदासी है, एंगर, गुस्सा है, तो जिस तरह का भी आप आ, महसूस करते हो, फियर, डर है, एंजाइटी, बेचैनी है, है ना। आजकल बेचैनी बड़ी होती है लोगों को, अकेलेपन से बड़ा डर लगता है, भागते हैं इधर उधर, कुछ तो चाहिए, एंजाइटी होने लगती है, स्ट्रेस की दवाइयां लेने लगते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि हालत ऐसी हो गई है कि कुछ ना कुछ या तो हाथ में चाहिए और वो हाथ में नहीं मिलता तो फिर बेचैनी हो जाती है, तो उसे बोलते हैं एंजाइटी।
स्ट्रेस, तनाव, ठीक है। तो ये जितने भी आपने नाम दे दिए ये बन गए आपके noun. क्लियर है? चलिए अब करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है दोस्तों pronoun. अब ये देखो noun तो ठीक है, उसके आगे प्रो लग गया। प्रो का मतलब क्या होता है? एक्सपर्ट होता है, ठीक है। और आपकी जगह कौन ले सकता है? सिर्फ एक्सपर्ट ले सकता है। तो हमेशा याद रखो, जब भी आप इनमें से किसी भी चीज को बदल देते हो, रिप्लेस कर देते हो, कैसे? यानी बार बार आप ये थोड़ी ना कहोगे Delhi is the capital of India, Delhi is the place where I live, Delhi is a beautiful city, Delhi has this and this, you know many malls, the famous mall and everything. तब क्या होगा, आप बार बार दिल्ली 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 बोलते जाओगे, अगले वाले की कान में खुजा मचेगी और वो कहेगा कि दिल्ली <laughs> बिल्ली बिल्ली सुनाई दे रहा है, बंद कर बकवास, है ना। रिपीटेशन से हम क्या होते हैं, ऊब जाते हैं। इसी इसीलिए हमने क्या करा, हमने noun की जगह pronoun ले लिया कि भाई एक बार किसी सेंटेंस में शुरुआत में हम noun ले लेंगे। निशा जो है ना, निशा जो लड़की है, हमने एक बार तो बोल दिया कि निशा इज माय गर्लफ्रेंड, ठीक है, लेकिन उसके बाद आप बोलते रहे Nisha is my girlfriend, Nisha is very beautiful, Nisha has gorgeous hair, ठीक है, Nisha has you know great personality, Nisha is very emotional. तो बार बार निशा निशा निशा, आपका दोस्त चिढ़ के पटाख आपको कंटाप देगा। क्या है, बोला क्या पका रहा है मुझे, मुझे क्या आ, निशा की वो सुननी है पूरी गाथा। तो आप अगर ये कहोगे Nisha is my girlfriend, she is very gorgeous, she has beautiful hair, she has you know an emotional side, तो इस तरह की चीजें आप बोलोगे तो सुनने में थोड़ा ठीक लगता है, है ना। तो इसी तरह English में ये जो noun है इसको आप सिर्फ एक बार इस्तेमाल करोगे, उसके बाद हम इन सब की जगह प्रोनाउंस का इस्तेमाल करेंगे। तो इसे बोला जाता है हिंदी में सर्वनाम, यानी नाम से पहले सर्व लग गया कि भाई सभी का नाम इक्वल हो जाता है जहां पे वो सर्वनाम हो गया, ठीक है। तो pronoun बोलते हैं। भाई कोई हिंदी का ज्ञाता हो चिढ़ मत जाना, मैंने तो समझाने के लिए बोल दिया, ठीक है। चलिए, और ये करता क्या है, रिप्लेसमेंट ऑफ noun, यानी noun का स्थान ले लेता है, noun की जगह पर आता है, ठीक है। क्लियर हो गया सबको? चलिए अब ये noun की जगह कौन कौन ले सकता है। अब देखो निशा की जगह आप क्या लगा सकते हो, मैंने बताया शी लगा सकते हो। अब दिल्ली है, कोई शहर है, नॉन लिविंग है, आप उसकी जगह इट लगा दो। एक से ज्यादा बंदे हैं उनके लिए दे लगा दो। किसी और इंसान की बात हो रही है यू लगा दो। खुद की बात कर रहे हो आई लगा दो, ठीक है। हम, वी, अस, माय, मेरा, तुम्हारा, उसका, ठीक है, लड़की के लिए उसका, देयर्स यानी उनका, ठीक है, ये ही लड़के के लिए, अरे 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 क्या होगा भाई, नाराज हो जाता है यार ये एकदम से, है ना। तो देखो pronoun समझ में आ गया। जो भी आप आज तक अंग्रेजी में पढ़ते आए हो, आई, वी, यू, दे, वो क्या है? वो सारे सर्वनाम है, pronoun है। माई, मेरा, you, your, तुम्हारा, ये सारे pronoun है। समझ आ गया? क्लियर है? चलिए अब आते हैं थर्ड। और भाई सबको बता रहा हूं, English में कुछ भी समझ में ना आए, ध्यान से सुनो, कुछ भी समझ में ना आए, लेकिन अगर आपको ये वर्ब नहीं आता ना तो English आएगी नहीं, कभी नहीं आएगी। ये मैं लिख के दे सकता हूं, सर्टिफिकेट बनवा लो, ठप्पा मार दूंगा, ठीक है। क्योंकि ये जो वर्ब है ये आपको सारे जो English की भाषा है ना उसका जो मेन निचोड़ है ये वो आपको दे देती है। वो कैसे देती है, ध्यान से सुनो। वर्ब का मतलब क्रिया, यानी कि कोई काम होता है। तो मान लीजिए आप किसी ऐसे देश में चले जाते हो जहां पर आपको English ही बोलनी है और कोई भाषा का इस्तेमाल ही नहीं होना, और आपको क्या आता है, आपने जो मैंने 500 वर्ड्स दिए ना, आपको 500 वर्ब दिए हैं, मैंने आप लोगों को 500 वर्ब्स फ्री में दी हैं मेरी वेबसाइट पे। तो English Lovers की वेबसाइट पे जाओ और जिसने नहीं देखा 500 वर्ब्स देखो। तो मान लीजिए आपने कुछ नहीं करा, आप वो 500 वर्ब्स का रट्टा मार के और आप किसी विदेश में चले गए, तो आपको पता चला कि अगर आपको डायरेक्शन पूछनी है तो आपको क्या पूछना पड़ेगा, डायरेक्शन, ठीक है। आपको जाना है, गो, ठीक है, वापस आना है, रिटर्न, ठीक है, कुछ खरीदना है, बाय, आपको कुछ बेचना है, सेल। तो इस तरह की वर्ब अगर आपको आती है तो भी भाई आपका काम चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर ये नहीं आता ना तो आप चाहे इनमें से कुछ भी बोल लेना, कुछ काम नहीं आएगा। समझ आ रहा है? तो ये सबसे इंपॉर्टेंट English में क्या है, वर्ब है। मैं तो कहता हूं वर्ब जो है वो दिल है English का। ऐसे बनता है क्या दिल? मेरे को बनाना ना भी नहीं आता ना, आजकल ये निब्बा निब्बी बना लेते हैं, दो सेकंड में ऐसे बना के डाल देंगे। ऐसे ही बनता होगा भाई, ऐसे बनता है ना ये। हाँ, तो जो वर्ब है वो मेरा नहीं, वो अंग्रेजी का दिल है। तो इस दिल को धड़कन की तरह अपने पास संभाल के रखो, ठीक है। इसे बोला जाता है एक्शन वर्ड, यानी कि जब आप एक्शन की बात करते हो it means you are talking about a verb. Is it clear? Now move on. अब ये वर्ब भी अलग-अलग तरह की होती है, ठीक है। जैसे हेल्पिंग वर्ब्स जो कि सिर्फ क्या करती हैं, कोई अगर एक्शन हो रहा हो उसके लिए सब्जेक्ट के हिसाब से, pronoun के हिसाब से या noun के हिसाब से वो मदद करने आती हैं, ठीक है। ये हमने टेंसेस में किया भी था। तो जैसे is am are, was were, has have, ठीक है, और ये जो बी की फॉर्म है ना, बीइंग है और बीन है, ये सभी हमारी क्या है, ये सभी हमारी हेल्पिंग वर्ब्स हैं, ठीक है। समझ आ रहा है आप लोगों को? फिर ऑक्सिलरी वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब भी कौन सी वर्ब होती हैं? ये ऐसी वर्ब होती हैं जो आपका इमोशन, जो आपकी फीलिंग तो सामने वाले तक इजहार मोहब्बत या जो भी आप कहना चाहते हो वो कर देती हैं, लेकिन इसको फिर भी जरूरत पड़ती है एक मेन वर्ब की, तो ये भी कहीं ना कहीं हेल्पिंग वर्ब की तरह ही काम करता है, इसीलिए इसको बोला जाता है ऑक्सिलरी वर्ब। ठीक है, जैसे आपके जितने भी मॉडल्स हैं, will, shall, can, could, should, would, dare, need, ये सभी जो मॉडल्स हैं ये आपके हैं ऑक्सिलरी वर्ब्स। आपको पता होना चाहिए वो क्यों होना चाहिए, क्योंकि जब भी आपको English के grammar के कुछ रूल करने पड़ेंगे कि भाई इसके साथ ऑक्सिलरी वर्ब के साथ मेन वर्ब आएगी, तब आपको याद आएगा कि सर ने बताया था वर्ब्स के अंदर कि ऑक्सिलरी वर्ब नाम की भी एक चीज होती तो है, है ना, डोंट वरी। और हेल्पिंग वर्ब कितने टाइप की होती हैं? 23, 23 टाइप्स की हेल्पिंग वर्ब होती हैं। टोटल, टोटल वर्ब्स आपकी 23 होती हैं, सारी मैं करवाऊंगा, डोंट वरी। ठीक है, स्टेटिव वर्ब। अब दोस्तों स्टेटिव वर्ब कौन सी होती हैं? ये वो वर्ब होती हैं जो कि कोई एक्शन में इंक्लूड नहीं होती, यानी अगर कोई एक्शन हो रहा है तो उसका ये पार्ट नहीं बनती, उन्हें बोला जाता है स्टेटिव वर्ड। ध्यान से देखिएगा, स्टेटिव, स्टेटिक वर्ब भी आप इन्हें बोल सकते हैं, जो कि एक जगह स्थिर रहती है, वो कोई काम नहीं करती, है ना, उसमें तो हेल्पिंग वर्ब भी आ जाती है। लेकिन स्टेटिव वर्ब एक स्टेट बताएंगी कि भाई ये क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं I like you, I like you, तो ये जो लाइक है, जो मेरी पसंद है, ये कुछ देर तक ठहरने वाली है। ये ऐसा नहीं है कि जब मैं बोल रहा हूं कि भाई आई लाइक यू तो मैं तुम्हें पसंद करता हूं, जैसे ही सेंटेंस खत्म हुआ मेरी पसंद उड़ गई। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा I am eating a burger, तो मैंने बर्गर खा रहा हूं, तो ये सेंटेंस भी बोला, लेकिन जैसे ही बर्गर खत्म हुआ वो सेंटेंस उड़ गया ना, उसका कोई यूज नहीं रहा। लेकिन ये जो स्टेटिव वर्ब्स हैं ये कहते हैं कि अगर हम पिक्चर में आते हैं, हम इस्तेमाल होते हैं, इसका मतलब हम कुछ देर तक रुकते हैं। स्टेटिव वर्ब्स यानी हम रुकते हैं कुछ देर तक। जैसे I want an ice cream, ठीक है, कि भाई मैं आइसक्रीम खाना चाहता हूं, तो मान लिया आपने आइसक्रीम खाने की इच्छा जाहिर करी, किसी ने आपको लाके दे दी, ये नहीं है कि आपने खा ली और वो उड़ गई, वो कुछ देर तक रहेगी क्योंकि वो आपकी इच्छा है अंदर, कोई काम नहीं है, वो आपकी भावना है। जैसे नीड, आई नीड यू, मुझे तुम्हारी जरूरत है। ऐसा तो नहीं है कि आपने किसी को हक किया और फिर कह दिया जा भाग जा, जा अपना काम कर, बाय बाय।
यो यो नहीं करते ना ऐसा। आप अगर किसी को कहते हो I need you, I love you, I like you, तो वो भावना एक रहती है कुछ देर तक, समझे। फिर है अग्री, भाई आई अग्री विद यू, मैं तुमसे सहमत हूं। तो अगर आप किसी से सहमत होते हो तो जरूरी तो नहीं है वो दो सेकंड की सहमति होती है, नहीं, वो विचारों की सहमति होती है, वो भी कुछ टाइम के लिए ठहरती है। क्लियर है? वेरी गुड। अबे लाइक करने में कंजूसी क्यों कर रहे हो? मेरा गला, अ, बैठ गया बोलते बोलते, पानी की कमी हो रही है और आप लाइक नहीं कर रहे हो यार। करो ना, करो ना, लाइक और शेयर कर दो सभी प्लीज। फिर हियर यानी कि सुनाई देना, like love hate, I hate you, तो नफरत भी अचानक से जाती नहीं है। और कई लोग ऐसे होते हैं, मतलब आप सौ काम उनके लिए अच्छे कर लो, ठीक है, आप मतलब सेक्रीफाइस कर दो उनके लिए कितना भी, एक काम छोटा सा एक काम अगर गलत हो जाए ना, भाई साहब ऐसा मुंह फुला लेंगे, इतनी नफरत करने लग जाएंगे कि जैसे पता नहीं आपने क्या पाप कर दिया। और ऐसे लोगों से जब पाला पड़ता है ना, दिमाग की बत्ती उड़ जाती है, English क्या सारी भाषाएं उड़ जाती हैं हवा में, ठीक है। तो ये हेट जो है ना, बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड है यार, भगवान करे इससे बच के रहें सभी। फिर है डायनामिक वर्ब्स। डायनामिक यानी कि जो चेंज होती है, जो चेंज होती है कैसे? लर्न, सीखना, तो इसकी शेप चेंज होती है। जैसे यू आर लर्निंग English, आप अंग्रेजी सीख रहे हो। यू हैव लर्नड English, आप अंग्रेजी सीख चुके हो। आप अंग्रेजी सीखे जा रहे हो, you have been learning English. तो देखिए इसके रूप बदलते जा रहे हैं ना। आपने अंग्रेजी सीखी थी, यू लर्नड English, तो ये हमारी होती है डायनामिक वर्ब्स जो कि चेंज हो जाती है। इनके सेकंड फॉर्म मिलेंगे, third form, fourth form, fifth form. Verb की कितनी फॉर्म बता दी मैंने? पांच। और ये पांचों फॉर्म अब हम आने वाली वीडियोस में वन बाय वन करके करेंगे। आपको मैं पूरा Basic करवाऊंगा grammar का, बीच में नहीं छोड़ूंगा, मजेदार में छोड़ना मेरी आदत नहीं है, ठीक है। इसीलिए मैं अकेला एक ऐसा टीचर हूं शायद पूरे यूट्यूब पे जिसने अब तक चार कोर्स कंप्लीट थर्टी थर्टी क्लासेस के करवा चुका हूं मेरे चैनल पर, और ये मेरा पांचवां कोर्स चल रहा है, माइंड इट, ठीक है। तो देखिए जैसे लिखना, राइट, प्ले, जंप कूदना, स्लैप थप्पड़ मारना, पंच मुक्का मारना, स्पीक बोलना, वॉक यानी कि चलना। तो ये जितने भी वर्ब्स हैं ये अलग-अलग रूपों में, अलग-अलग टेंसेस की फॉर्म्स में, अ, यूज होती हैं, इसलिए इन्हें बोला जाता है डायनामिक वर्ब्स। वर्ब्स क्लियर है? यहां तक मजा आ रहा है सबको? वेरी गुड। अरे गुड बाय, अच्छा good job sir, thank you Rukhsar. मुझे लगा आप गुड बाय बोल रहे हो, मेरा तो दिल सा टूटने वाला था कि यार पता नहीं बच्चे बीच में क्यों जा रहे हैं।
कई बार दिखाई नहीं देता ना, ये नजरों का धोखा हो जाता है, उम्र हो चलिए भाई क्या करें, है ना। चलिए तो वही है, बच्चों से बिछड़ना पसंद नहीं है हमें, ठीक है, इसीलिए मैं कहता हूँ लाइक करो और बच्चे आए, जितना ज़्यादा ये स्टूडेंट्स होते हैं उतना ही ज़्यादा एक टीचर के लिए गर्व की बात होती है। अब 2.5 मिलियन हो चुके हैं हमारे चैनल के, तो थैंक यू वंस अगेन, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए अब फोर्थ आते हैं हम adverb पे। आप यहां पे देखो, क्या आपको लग रहा है एड और वर्ब कुछ ऐसा दिख रहा है आपको? हाँ, कुछ कुछ ऐसा ही समझ लो। तो वर्ब जो है उसके साथ अगर हम कोई और मतलब जोड़ देते हैं, ठीक है, वर्ब से पहले अगर हम और कोई मतलब जोड़ दें उसे बोला जाता है adverb. Adverb, ठीक है, इसे बोलते हैं क्रिया विशेषण। ये क्या बताती है? क्रिया की विशेषता, यानी कि जो हमने काम किया है वो कैसे किया है, कब किया है, कितनी बार किया है और क्यों किया है, ये सब हमें कौन बताएगा? Adverb बताएगी। बहुत इंटरेस्टिंग वर्ड्स आने वाले हैं। तो ये क्या करता है? क्वालिफाइज अ वर्ब। सबसे पहला मेन तो ये है, वर्ब को क्वालिफाई करेगा, ये बताएगा कि कोई भी काम कैसे हुआ है, कब हुआ है, कितनी बार हुआ है, कहां हुआ है और किस तरह से हुआ है, ये बताया जाएगा adverb के द्वारा। और ये adjective विशेषण जो होता है ना, ये उसके सामने भी आ सकता है और जो दूसरी adverb हो उसके सामने भी आ सकता है। तो तीन जगह ये आ सकता है। कैसे आएगा वो हम डिटेल में करेंगे, टेंशन नहीं लेने का, बस समझने का कि आखिर माजरा क्या है, होता क्या है। देखिए टुडे, अगर मैं कहूं आज, टुडे, बीता हुआ कल, यस्टरडे, आने वाला कल, टुमारो, नाउ, अभी, लेटर, बाद में, ये सारे क्या हैं भाई? ये हमारे adverb हैं। क्या हैं? Adverb हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि ये आएंगे कहां पे। कहीं आप इसको लगा दो noun के आगे तो भैया गड़बड़ हो जाएगी। क्यों? Noun के आगे नहीं आता। इसने क्या बोला, मैं या तो वर्ब के आगे आऊंगा, ज्यादातर वर्ब के आगे ही आता है, या मैं adjective के आगे आ सकता हूं, या मैं खुद ही एक और adverb के सामने आ सकता हूं। तो noun के आगे नहीं आएगा, pronoun के आगे नहीं आएगा, preposition जो भी हमने किया है ना अब तक, किसी के आगे नहीं आएगा, इन तीन को छोड़कर। तो आप बताओ मदद नहीं मिलेगी, पता नहीं चलेगा कि कहां लगाना है कहां नहीं लगाना। बताओ मेरे शेरों, अरे बताओ। हैं? कुतुबुल्ला अली कह रहा है सर आपसे मिले बिना नींद कहां आती है। अरे वाह, ऐसा इरादा रखोगे तो मुझे रोज आना पड़ेगा फिर लाइव। चलिए देखिए, वेरी You are very intelligent. तो ये जो वेरी मैंने लगा दिया, ये क्या है भाई? ये हमारा adverb ही होता है। क्या होता है? Adverb. She is very beautiful, she is very beautiful. तो जहां भी आज के बाद आप देखो ना वेरी लगा हुआ है, टक से दिमाग में आना चाहिए, अरे ये तो हमारा adverb है। और adverb अगर आया है तो किसके सामने? वर्ब के आगे या adjective के आगे या वो adverb के आगे। जगह पता अगर हो गई ना, आधी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगी। फिर जैसे लाउडली, कोई चिल्ला रहा है बहुत जोर से लाउडली, तो कोई चिल्लाता है वो हमारा काम नहीं है। adverb बताता है वो कैसे चिल्लाता है, जोर से चिल्ला रहा है, नॉर्मल चिल्ला रहा है, बिल्कुल प्यार से चिल्ला रहा है, मतलब कैसे चिल्ला रहा है, ठीक है। फिर है लेट, यानी बाद में, नाउ अभी, ये सारी चीजें किसमें आती हैं? adverb में। ऑलरेडी पहले ही, हियर यहां, देयर वहां, ये भी क्या है? adverb है भाई मेरे। समवेयर कहीं, ऑफन। दोस्तों इसको ध्यान से देखो, अगर आप में से किसी ने हाल फिलहाल में कई वेब सीरीज में या किसी मूवी में इसको ऑफ्टन सुन लिया ना, तो आप गलत नहीं हो। ये अंग्रेजों के ना, अ, दिमाग में कई कीड़े उछलते रहते हैं टाइम टाइम पे। इन्होंने इसको पहले ऑफन कर दिया, टी साइलेंट कर दिया, लेकिन अब कई जो यंग जनरेशन में लोग हैं वो क्या कह रहे हैं कि यार टी है तो हम इसे बोलेंगे, बोल ले भाई हमारे बाप का क्या जाता है, हम तो ऑफन ही बोलेंगे, ठीक है। हमें English बोलने से मतलब है, तुम्हारे ट्रेंड फॉलो करने से मतलब नहीं है ज्यादा, है ना। तो आप इसे ऑफन बोलो या ऑफ्टन बोलो, बिल्कुल सही है। लेकिन ऑफ्टन जो है ये बिल्कुल ही आप कह सकते हो कुछ एक स्पेशल वर्ग है, सिर्फ वही इसको ऑफ्टन बोलने लगा है आजकल, नहीं तो कोई नहीं बोलता, ऑफन ही चलता है। क्लियर है? तो ध्यान रखना। फिर है दोस्तों विशेषण। विशेषण क्या करेगा भाई? विशेषता बताएगा। अब मुझ में क्या खास है, आप में क्या खास है, ये जो हमारी क्लास चल रही है इसमें क्या खास है। अगर आप किसी की भी तारीफ करते हो ना दुनिया में, तो आपको adjective की जरूरत पड़ती है। अगर आप किसी की बुराई करते हो ना जिंदगी में, आपको adjective की जरूरत पड़ती है। और हां, सबसे पहले आप इसको बोलना सीखिए। ये adjective नहीं होता। मैं पास में आ जाता हूं, हालांकि मेरा मुंह काला पड़ जाएगा, वैसे काला नहीं होगा, मतलब छाया नहीं आएगी। adjective नहीं होता, ये होता है adjective. क्या होता है? adjective. ध्यान से, ये जो डी है ना, ये जो आपको डी दिखाई दे रहा है, ये साइलेंट है, ये नहीं बोला जाता। अगर कहीं पे भी आप इसे गलत सुन रहे हो तो भैया माफी चाहता हूं उन अंग्रेजी अध्यापकों की तरफ से, मैं माफी मांगता हूं।
तो ये बनेगा आपका adjective. Adjective, ये डी साइलेंट रहेगा। क्लियर है? ओके, वेरी गुड। अब हम गलती इसलिए कर देते हैं क्योंकि ये जो डी है ना adverb में, ये साइलेंट नहीं है। लेकिन कुछ चीजें भाई याद करनी पड़ेंगी, कुछ चीजें हमारी मजबूरी है। जैसे English हमारी मजबूरी है, सोसाइटी में ढंग से कहीं बैठने के लिए, जाने के लिए, अच्छी नौकरी पाने के लिए, सब्जेक्ट में अच्छा करने के लिए, और यानी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अपने सब्जेक्ट्स को समझने के लिए, कई वजहों से हमें English पढ़नी पड़ रही है। क्योंकि अगर English से किसी को फायदा नहीं होता ना, अब मान लो आप जापानी भाषा की बात करो तो इंडिया में कितने लोग होंगे जो जापानी सीख रहे होंगे? मुट्ठी भर मिलेंगे। और वो भी क्यों सीख रहे हैं दोस्तों? क्योंकि उनको जापान की किसी कंपनी में या तो नौकरी करनी है, या वो ट्रांसलेटर बनना चाहते हैं, इंटरप्रेटर की जो जॉब होती है ना वो बनना चाहते हैं। नहीं तो जापानी हमारे आम बोली नहीं जाती। इसी तरह English जो है वो हमें जरूरी है। तो इसे मजबूरी अगर आप समझोगे तो आपको ये सब चीजें भी करनी पड़ेंगी। तो मजबूरी मत समझो, ये समझो कि एक कला है, एक आर्ट है, स्किल है, जो आप एक हथियार अपने मयान में और इकट्ठा कर रहे हो। ठीक है, तो देखो विशेषण adjective क्या बताता है? ये बताता है क्वालिटी noun की। भाई noun जो है वो कैसा है, अच्छा बुरा, वो आप देखो। सबसे अच्छा एग्जांपल है बैड और good. You are a good man, you are a bad man. तो गुड या बैड जो भी है वो मैन से पहले आया, यानी कि noun से पहले आया। तो हमेशा क्या याद रहेगा कि जो adjective है वो आएगा noun से पहले। और कई बार दोस्तों जो आर्टिकल्स हैं ए, एन और द, उनको भी गिना जाता है adjective में, क्योंकि वो भी किसके आगे आते हैं, बहुत बार वो noun के आगे आते हैं। ध्यान रहेगा, क्लियर है? वेरी गुड। चलिए अब बैड, हॉट, गरम, ठंडा, रेड, जितने भी रंग हैं, लाल, पीला, नीला, हरा, जो भी कलर हैं, वो सारे क्या हैं? Adjective हैं भाई मेरे, क्योंकि वो noun के आगे अगर आएंगे तो वो adjective बन जाते हैं। जैसे ए एन द, ये भी अगर noun के आगे आएगा तो आर्टिकल क्या बन जाएगा आपका? Adjective. ब्लू तो कलर मैंने बताया, ब्यूटीफुल। अब दोस्तों आप अगर adjective का इस्तेमाल कर रहे हो noun के लिए, अगर मैं आपको कहता हूं यू आर ब्यूटीफुल, कि तुम खूबसूरत हो, तो मैंने खूबसूरत किसको कहा है? यू। और यू क्या है? क्या है भाई? Noun है ना हमारा, pronoun हो गया। तो noun और pronoun का जो हम इस्तेमाल करते हैं सब्जेक्ट के लिए, तो उसकी विशेषता अगर कोई भी बताता है तो वो हमारा बनता है adjective. क्या बनेगा? Adjective. She is very intelligent, इसमें वेरी क्या हो गया? adverb हो गया, और इंटेलिजेंट क्या हो गया? हमारा adjective हो गया, क्योंकि वो noun की विशेषता बता रहा है, ठीक है। और आप कहोगे कि सर शी आ गया, नाम नहीं आया बेटा, लेकिन जो शुरुआत जहां से हुई है वहां noun का इस्तेमाल किया होगा, उसी की जगह पे pronoun आया है। तो pronoun का भी अगर कोई विशेषता बताता है तो उस सेंटेंस में उसे हम क्या बोलेंगे? adjective बोलेंगे। क्लियर है? चलिए वेरी गुड। अब ये सारे हो गए, यानी कि मैनी बुक्स हो गया, ऑनेस्ट मैन हो गया, क्वाइट पर्सन हो गया, तो ये सभी विशेषताएं जब आप सुनते हो तो आपको पता है ये adjective की बात हो रही है। अब आते हैं सिक्स, और इसको भी क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है preposition, लेकिन जैसे मैंने बताया था आप सब इसे बोलिएगा preposition. Preposition क्लियर है? ध्यान रखिएगा ये preposition होता है। कैसे? Preposition ऐसे बोलिएगा इसे, ठीक है। प्रेप अ preposition, ये ऐसे ही बोला जाता है, ठीक है, गुड। तो ये क्या बताता है? संबंध सूचक, यानी कि ये रिश्ता बताता है। वो बिचौलिए होते हैं ना, वो लड़का लड़की के परिवारों में पहले शादियां करते थे, करवाते थे, तो ये preposition वही काम कर रहा है। ये कोई भी जो ऑब्जेक्ट है ना, ये कोई भी ऑब्जेक्ट है, noun से और pronoun से ये पहले आता है और एस्टेब्लिश करता है, यानी सुनिश्चित करता है क्या? रिश्ता, रिलेशन बाकी शब्दों से जो कि सेंटेंस में है। जैसे मैं कहता हूं the book is on the table, तो द बुक अलग कर दो इसके साथ और द टेबल अलग कर दो, तो जो किताब है और जो टेबल है उनका रिश्ता क्या है, उनका रिलेशन क्या है? क्या है दोस्तों? ऑन ने बताया कि भाई टेबल के ऊपर किताब रखी है, तो ये रिश्ता जो बताता है ना, यही हमारा क्या है? Preposition. जैसे टू हो गया, by, in, on, at, into, for, in front, across, above, after, behind, below, ठीक है, ओवर, ये सारी चीजें क्या क्या है हमारी? ये सारी हैं preposition. तो इस टॉपिक को भी हम बिल्कुल डिटेल में करेंगे, डोंट वरी, कर चुके हैं शायद, ध्यान करो इससे पहले की वीडियोस में कर चुके हैं। देखिए सेवंथ है हमारा, अरे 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 भाई पैसे दे रखे हैं यार, conjunction. अब दोस्तों conjunction क्या होते हैं? समुच्चय बोधक, यानी कि ये जोड़ने का काम करते हैं। conjunction आप इसको ऐसे याद रखोगे, ये जो C O N C O N कौन, ऐसे मत याद रखना। इससे बनता है कनेक्टर्स। कनेक्टर यानी कि जो कनेक्ट करता है, जोड़ता है। दूसरा, ये जो जंक्शन है ना दोस्तों, रेलवे स्टेशन को आप कहीं ज़्यादा बोर्ड पर जाके देखोगे ना, येलो कलर के जो बोर्ड रहते हैं, मोस्ट ऑफ़ द टाइम्स आपको जैसे Meerut junction, Ambala junction, Bhiwani junction, Rohtak junction, ऐसे आपको जंक्शन मिलेंगे। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है भाई, डिब्बे आपस में जुड़ते हैं, है ना। तो आप ये सोचो कि जंक्शन के ऊपर तो डिब्बे जुड़ते हैं और जब कनेक्टर जंक्शन बनाता है तो हमारे अंग्रेज़ी के वाक्य जुड़ेंगे, शब्द जुड़ेंगे। क्लियर है? देखिए, ये कंबाइन करता है, जोड़ता है दो शब्दों को, क्लोजेस को या सेंटेंसेस को। क्लोजेस होता है दोस्तों जिसका खुद का सब्जेक्ट होता है, खुद की वर्ब होती है, छोटा सा सेंटेंस, लेकिन वो कई बार पूरा मतलब देता भी है, नहीं भी देता, तो एक तरह का सेंटेंस ही होता है। ये टॉपिक भी डिटेल में करेंगे, डोंट वरी। तो एंड यानी और, और यानी कि या, या तो ये या ये, बट लेकिन, ईदर और या तो ये या वो, बिकॉज़ क्योंकि, एज वेल एज ये भी, इसके अलावा ये भी, नॉट ओनली बट आल्सो, ये नहीं इसके अलावा ये भी। तो ये सारे जो आप देख रहे हैं ना, ये दो क्या करते हैं, शब्दों को भी जोड़ते हैं और वाक्यों को भी आपस में जोड़ने का काम करते हैं, इन्हें बोला जाता है conjunction. अब लास्ट हमारा आता है interjection. interjection दोस्तों आप इसे ऐसा समझिए, इंटरवल की जब हम बात करते हैं, किसी भी मूवी का इंटरवल होता है तो बीच में ऐड आ जाती है अचानक से। तो अचानक से कुछ भी अगर आती है कोई ऐसी भावना आपके मन में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, interjection बोलेंगे। हिंदी में इसे बोला जाता है विस्मयादि बोधक। बड़ा मुश्किल सा नाम है, English में सिंपल सा समझ लो, interjection यानी इंटरव्यू की तरह अचानक से कोई फीलिंग आने वाली या कोई सडन इमोशन या फीलिंग आ जाएगा। अब जैसे मैं आप लोगों को कई बार नहीं कहता हेलो, तो ये जो हेलो आप बोलते हो ना, दिन में कितनी बार बोलते होगे यार अपने दोस्तों को फोन पे, शायद कोई ऐसा दिन जाता ही नहीं होगा कि आप interjection का यूज नहीं करते। आप हेलो बोलते हो, वो भी हमारा क्या है भाई, interjection ही है, ठीक है। लेकिन इस शब्द की एक खास बात है, इसके साथ आपको ये एक्सक्लेमेशन मार्क जरूर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो आप कभी भी देखोगे ना, जो आपको रिटर्न में कई बार लिखा मिलता है, hello this is Satyendra calling, how are you, can I talk to Sumit, तो ये चीजें जब भी आप देखोगे तो हेलो के आगे आप लोगों को ये एक्सक्लेमेशन मार्क जरूर मिलेगा। और ये देखो हमारा छोटा भाई साहब छुटकू सा, सबसे ज्यादा हम ये बोलते रहते हैं दिन में, ओके ओके, हॉर्न ओके, जो भी ओके होता है वो भी हमारा क्या है, interjection. और आप कहोगे सर इसमें कौन सी फीलिंग आ रही है अचानक से, तो इसमें भी फीलिंग आ रही है, पता है कौन सी, इसमें आ रही है कि ठीक है, ठीक है। तो आप पूछते हैं तो ये भी इमोशन के साथ सडन फीलिंग में पूछेंगे, ठीक है। रोहित यूट्यूबर, ये क्यों आप लोग ना ऐसे आ, उल्टे सीधे काम करते हो? आप देखो कोई किसी को यहाँ ब्लॉक करना ना करना, ये क्या मतलब बकवास चलती रहती हो, ठीक है। आप सब एक काम किया करो ना, आप सब यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दिया करो, बाकी लोगों को करने दो बकवास। और जब वीडियो के एंड में मैं आपसे पूछूंगा कि भाई आपकी कोई समस्या, कोई क्वेरी है, तब आप अपनी समस्या पूछ लो। अब यार किस किस को रोकोगे, इस दुनिया में गधों की कमी थोड़ी ना है, ठीक है। घोड़ों से ज्यादा आज के दिन गधे हैं, समझ रहे हो। तो कोई बात नहीं, इग्नोर करना सीखो जिंदगी में। अब आपको पता है मैं इनको उल्टा सीधा कुछ मेरा भीतर का जाट जाग गया ना यार, मैं उल्टी सीधी कि बोल दी इन ताई, फिर मेरा क्या होगा, ये लाडला एक आधा बिगड़ जाएगा, रोन लग जाएगा बैठ के, मास्टर जी ने मैं धमका दिया, मैं न्यू बोल दिया, ठीक है। मैं बोलने को पता नहीं क्या क्या बोल सकता हूँ, देसी जाट हूँ मैं, बढ़िया वाला, सारी गाल आऊँ मन बढ़िया एक नंबर, ठीक है। लेकिन कोई नहीं, मैं अपने ओहदे का लहजा रखता हूँ ना, लिहाज रखूं तो तुम भी थोड़ा लिहाज रखा करो कि कहाँ पे आके आप क्या चीजें बोल रहे हो, ठीक है। तो मैं हरियाणवी में कुछ बोलूं उससे पहले आप अपनी ये शर्मनाक हरकतें बंद कीजिए, ठीक है। तो देखिए, ओह wow, excellent, alas, bravo, ouch, yippee, hello. तो ये जितनी भी चीजें होती हैं ये सारी हमारी जो भावनाएं हैं उसको अचानक कोई भी ऐसी आ, दुखद भावना निकलती है, अरे यार। लेकिन आजकल पता है क्या हो रहा है, आजकल एक वर्ड बना लिया है सबने अपनी सारी भावनाओं के लिए, उस एक शब्द को ही आप बोलते रहते हो बार बार। फॉर एग्जाम्पल देखिए, मैं आप लोगों को वो चीज क्या बताऊं, अब आप लोग अपने हिसाब से बहुत समझदार हो, ठीक है, तो समझ जाओगे। अब कई बार ऐसी चीजें होती हैं कि आप ये बोल देते हो, आजकल ये चला हुआ है ना, बहुत चला हुआ है, ओ एम जी। लड़कियां ज्यादा, मतलब आपने शायद देवलीना कोई थी बिग बॉस में, उसने ओ एम जी बोलना स्टार्ट किया तब ज्यादा पॉपुलर हुआ होगा। लेकिन कई लोग बोलते हैं जो थोड़ा अंग्रेज बनने की कोशिश करते हैं दूसरों के सामने, अचानक से कुछ निकलेगा तो वो ये नहीं कहेंगे हे भगवान, वो पता है क्या बोलेंगे, ओ एम जी, वो ये बोलते हैं। तो चलो हर किसी का अलग, तो हेल बोल देंगे, ये बोल देंगे, ठीक है, ये बोल देंगे। तो आजकल ना हमने interjection अपने अपने हिसाब से रख लिए हैं। अब मैं आप लोगों को सच्चाई बताऊं, हिंदी में हम क्या बोलते थे, देखो हम सिंपल सा ये बोलते थे, भैंस की आंख, ठीक है, बचपन से ही मतलब हम भैंसों में पले बड़े हैं, ठीक है, तो मम्मी ने तीन या चार भैंसें हमेशा रखी थी घर पे, और कुछ भी मतलब अच्छा महसूस होता था तो कहते थे भैंस की आंख, मजा आ गया, और कुछ गलत होता था भैंस की आंख, यार मिस हो गया। तो ऐसे ना आपको क्या करना चाहिए, जब भी आप किसी सोसाइटी में जाते हो तो ये अचानक से निकलने वाली चीजें ऐसे होती हैं दोस्तों, इन पे काम करना सीखो, ठीक है। क्योंकि आजकल ना मैंने देखा है बहुत से यंगस्टर्स हैं वो इस वर्ड का बड़ा इस्तेमाल करते हैं, शिट यार और एफ यार, ये मतलब आप बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हो। तो आप एक बात सोचो, आप अपने परिवार के साथ बैठे हो, ठीक है, आपकी मम्मी बैठी है, आपकी बहन है छोटी, हैं, आपके पापा हैं, आपके दादा या दादी हैं, मौसी है, कोई भी परिवार की फीमेल छोटी बड़ी सभी बैठे हैं आसपास, और अचानक से आपके मुंह से अगर ये वर्ड निकल जाए तो आपकी क्या इज्जत रहेगी? आप खुद सोच के देखो। आप घर से बाहर चाहे कितने ही बड़े माचो मैन, यो यो हनी सिंह के फैन हो, लेकिन घर पे जब आते हो तो क्या चाहते हो आप कि जैसा आप बाहर अपना रूप दिखाते हो वैसा अपनी बहन को और मम्मी को भी दिखाओ? सोच के देखना कभी। तो मैं हमेशा जो स्टूडेंट्स मिलते हैं, मैं हमें उन, हमेशा उनको यही बोलता हूं कि ये जो वर्ड है ना, इसको कोशिश करो कि आप साइड रखो हमेशा, इतना इस्तेमाल मत करो, वो जीभ पे चढ़ जाएगा। और कभी अगर पेरेंट्स के सामने वर्ड गलती से अपनी छोटी बहन के आगे अगर गलती से निकल गया, भाई क्या इज्जत रह जाएगी, सोच के देखना, ठीक है। और लड़कियों को भी मैं कहूंगा, आजकल लड़कियां भी मतलब बहुत वर्ड्स का यूज कर रही हैं, ये वाला हो गया, ठीक है, या ये हो गया, थोड़ा सा इग्नोर करो ना इन चीजों को। आप क्या कह सकते हो, अरे और कुछ नहीं तो चलो यही बोल लो। और सबसे बढ़िया क्या करोगे, हे प्रभु, हे भगवान, ठीक है, अल्लाह, ऑलमाइटी, ठीक है, आप ये चीजें याद रखो ना, भगवान का नाम भी लिया जाएगा और आपकी भावनाएं भी निकल जाएंगी, चाहे अच्छी हो या बुरी, ठीक है दोस्तों। चलो, अरे कुछ भी याद करो, लेकिन एक ऐसा शब्द रखो कि जो कि आप अपने पेरेंट्स के सामने गलती से कभी निकल जाए तो आपका चेहरा जो है वो पीला ना पड़े, सफेद ना पड़े, और आपका जो अंतर मन है वो काला ना पड़े। बस इतना याद रखो, ठीक है, कि जो चीज आप घर से बाहर बोल सकते हो ना बेझिझक, वो चीज कभी गलती से घर पे निकल गई तो आपका क्या हाल होगा, ठीक है। खुद की नजरों में ना गिरो, ऐसा शब्द चुनो, ये मेरी आप सबको सलाह रहेगी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ये बात भी बतानी है कि ये जो मेरी वेबसाइट है इस पे मैंने स्टेप बाय स्टेप पूरा थर्टी क्लासेस का कोर्स PDF सेक्शन में लगा दिया है। हजार डेली यूज के English सेंटेंसेस मिलेंगे आपको, 500 वर्ड मीनिंग वोकैब के लिए, 500 वर्ब, इन वर्ब्स की बात कर रहा था मैं, ये याद कर लेना जरूर। ऐसा हो ही नहीं सकता कि इन 500 वर्ब्स को याद किए बिना आपका काम चल जाए। तो रोजमर्रा के जितने छोटी छोटी चीजें, छोटे छोटे जो काम होते हैं वो सारे मैंने यहाँ पे बता रखे हैं डिटेल में। और स्टडी नोट्स, चाहे टेंसेस हो, ईडियम, फ्रेजेस, पंक्चुएशन, जितने भी आपके English के टॉपिक हैं उन सभी के आप लोगों को ग्रामर टॉपिक्स के एग्जाम्पल के साथ नोट्स भी मिल जाएंगे। और कहाँ मिलेंगे चलो ये भी बता देता हूँ, ठीक है। आप कहोगे कि सर ये आप क्या कर रहे हो, तो चलो ये तो आप करोगे ही भैया। Thanks for watching, like share और सब्सक्राइब। और ये चेहरा अच्छा लग रहा हो और मेरी मेहनत अगर आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज एक बार लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। कर भला सो हो भला, ठीक है ना। तो क्योंकि आज के दिन नेकी कर दरिया में डाल, बड़ा अच्छा ये रहता है। और ये मेरी वेबसाइट है दोस्तों, English Lovers नाम से। और जब आप PDF पे जाओगे ना, PDF पे, तो आपको यहाँ पे दिखेंगे ये कोर्स, और सुपर थर्टी बैच पे क्लिक करोगे तो ये आपको पूरा थर्टी क्लासेस का स्टेप बाय स्टेप मिलेगा। मैं हर बार क्लास में यही बता रहा हूं ताकि आप लोग जो पहली बार जुड़े हैं वो मिस ना करें इस चीज को, क्योंकि आपको प्लेलिस्ट ढूंढने में बड़ी दिक्कत आती होगी, इसलिए मैंने ये सोल्यूशन सोचा है। यहाँ PDF भी डाउनलोड हो जाएगी। कई लोगों के लिए टेलीग्राम का लिंक काम नहीं करता, कईयों को मेरा Telegram Channel नहीं मिलता, तो मैं ये समस्या का समाधान यहाँ पे कर दिया है। क्लास वन से लेकर क्लास पूरी थर्टी, ये देखो twenty eight, twenty nine, thirty, तो सभी की डाउनलोड PDF भी हो जाएंगी। तो मुझे उम्मीद है आप सब इसका फायदा उठाएंगे, सीखेंगे और अपने छोटे भाई बहनों को सिखाएंगे भी, ठीक है ना। तो मेहनत करते रहिए। और अगर किसी को कुछ पूछना है तो अभी आप पूछ सकते हैं। अभी मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे और रुकने को तैयार हूँ, क्योंकि आ, थोड़ा सा और आप जाने से पहले लाइक जरूर कर दीजिएगा सभी, गुरु दक्षिणा के रूप में मेरी आज की मेहनत के बदले मुझे लाइक्स दो, दो ना, दो ना, लाइक्स दो ना। <laughs> चलिए, मैंने नहीं किया सर, क्या नहीं किया तो कर लो भैया, thank you. Yes sir, है असम में एक बात कही जाती है कि आपकी भाषा ही आपकी पहचान है। बहुत अच्छी बात है, भाषा से ही सब कुछ। देखो ये जो बिना हड्डी की जीभ है ना, ये इंसानों को जोड़ भी सकती है और रिश्ते तोड़ भी सकती है। तो आपके हाथ में आप इसका इस्तेमाल कैसे करते हो, ठीक है। और बताइए भैया, आ, एक बार और एक्सप्लेन करो। V S gaming, I am really sorry कि मैं पूरा एक घंटा अभी बोल के टायर्ड हो चुका हूं, तो आप इस वीडियो को कृपया करके दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। और कोई टॉपिक अगर आपको कुछ पूछनी है, सेंटेंसेस में कैसे करें, आ, सार्थक, चलो मैं आप लोगों को एक बात बताता हूं। I am teaching English. तो मुझे आप सब एक बात बताइए, इसमें जो मैंने आज parts of speech कराए हैं तो ये क्या है? या मैं ये कहता हूं चलिए इन चार सेंटेंसेस में अब मुझे ये बता दीजिए कि आप लोगों को आ, क्या पता चल रहा है? जाने से पहले बस दो मिनट में खत्म कर देंगे। जल्दी बताओ कि जो आज हमने एट parts of speech करे तो आप मेरे साथ साथ मिलाते जाना अगर आपको पता चल गया तो, ठीक है। चलिए मैं बताता हूं। ये जो आई है ये है आपका pronoun, ये एम है ये है आपकी वर्ब, ये जो टीचिंग है ये क्या है, ये आपकी मेन वर्ब है, मेन वर्ब, ये हेल्पिंग वर्ब है, तो ये दो वर्ब हो गई। और ये क्या है English, ये आपका noun हो गया। इसी तरीके से ये आपका क्या है, pronoun है, ठीक है, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है। ये क्या है आपका, adjective है, क्या है, adjective, ठीक है। वो अभी हिंदी में बोलने लग गया ना तो adjective ही निकलता है, लेकिन कोशिश करो जैसे ही गलत बोलो एकदम से ध्यान आना चाहिए कि अरे गलत निकल गया मेरी तरह, adjective. और सिंगर ये क्या है, ये noun. अब ये बताओ जल्दी से, जल्दी से करके देखो, आपको पता चला क्या। Deepak Chauhan next live class होगी फ्राइडे को, ठीक है, मंडे वेंसडे एंड फ्राइडे। दोस्तों तीन दिन अब मैं क्लासेस लिया करूंगा लाइव रात को नौ बजे। अगर कोई इमरजेंसी हुई तो मैं कम्युनिटी पोस्ट में आप लोगों को मैसेज दे दूंगा, नहीं तो ये मान के चलो कि मंडे वेंसडे और फ्राइडे हमारी हफ्ते में तीन दिन अब live classes चला करेंगे। मैं कोशिश करूंगा और ज्यादा करने की, अभी के लिए ये तीन दिन, ठीक है। अरे बता तो दिया दीपक। क्लास की फीस कितनी है? कृष्णा पटेल फ्री में सिखा रहा हूं जी, काहे की फीस मांग रहा हूं मैं, मैं तो लाइक मांग रहा हूं, लाइक they दो मेरे को, फीस मेरी हो गई वहां पे, ठीक है। देखो अमृता क्या है दोस्तों, noun है, ठीक है। ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। ये क्या है, फिर से adjective है, ठीक है। लेकिन यहां पर ये हम इसको क्या कह सकते हैं, हम इसको आर्टिकल भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये क्या आ गया हमारा, ये हमारा adjective आ गया, ठीक है। तो ये भी adjective हो गया और ये हमारे दो adjective हो गए। और ये लड़की क्या है, ये फिर से noun होगी। लास्ट में अमित क्या है, अमित noun है। ड्राइव्स क्या है, ये हमारी वर्ब है। और ये क्या है, सेफली, ये हमारा हो गया adverb. Adverb क्यों दोस्तों, क्योंकि अमित गाड़ी चलाता है ध्यान से, तो कैसे गाड़ी चलती है वो हमें पता चलेगा, सेफली चलती है। तो ड्राइव को क्वालिफाई किया है इस शब्द ने। और मोस्ट ऑफ द टाइम जो शब्द एल वाई से एंड होते हैं वो क्या होते हैं? 90% वो सभी एडवर्ब्स होते हैं, जैसे प्रोबेबली, नेचुरली, ग्रेजुअली, सेफली, है ना, रियली, ये सारे वर्ड्स क्या हैं हमारे? ये सारे वर्ड्स हैं एडवर्ब्स। क्लियर है दोस्तों? चलिए, आपने लाइक्स बिना पूछे अच्छे से कर दिए हैं तो आप सबका मैं धन्यवादी हूं, ठीक है। इतनी हिंदी अच्छी नहीं है। थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही, और उम्मीद करता हूं कि ऐसे ही आप लोगों को बिल्कुल Basic से मैं सिखाता रहूं। आप भी एक काम कीजिएगा, जितना हो सके मेरी इन वीडियोस को अपने दोस्तों को दिखाइएगा, और अगर आपकी मम्मी या आपके पापा या छोटे भाई बहन भी अगर English सीखना चाहते हैं तो उनके साथ भी ये जो बिल्कुल Basic से मैं वीडियोस अब दे रहा हूं ये जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक अच्छी सोच के साथ और एक अच्छे विश्वास के साथ कि हमारा जो ये मिशन है कि हर वो इंसान इस पूरी दुनिया में जो हिंदी से English सीखना चाहता हो उसके जीवन में मैं कुछ योगदान कर पाऊं और उसका जीवन बेहतर बना पाऊं। मिलता हूं अगली live क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, keep reading, keep enjoying your life and keep learning. Bye bye, take care.